Good evening everyone, welcome to civil services study. Practice set number 25 पर आ जाइए UPPSC के लिए। प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम Current Affairs के प्रश्नों पर। देखिए, जितने भी स्टूडेंट अदर स्टेट के PCS की तैयारी में लगे हैं वो इसके जीएस के प्रश्नों से प्रैक्टिस कर सकते हैं। जो इसके यूपी वाले प्रश्न होंगे उनको छोड़ दीजिएगा, ठीक है, बाकी सब एक ही रहता है बस। तो Telegram चैनल से जुड़ जाएगा, Civil Services Study का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। इस टेस्ट सीरीज़ की भी प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर इस टेस्ट तक पहुँच सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन का आंसर करिए। तो जम्मू कश्मीर के बारामूला ज़िले के गुलमर्ग में स्थित फायरिंग रेंज को किस अभिनेत्री के नाम पर रखा गया है? कई बार दोहराया गया है ये प्रश्न, इसका उत्तर है विद्या बालन। तो जम्मू कश्मीर के बारामूला ज़िले के गुलमर्ग में स्थित है फायरिंग रेंज, उसको जो है विद्या बालन फायरिंग रेंज कहा जाएगा। और भारतीय सिनेमा में अभिनेत्री विद्या बालन के योगदान को देखते हुए इस फायरिंग रेंज का नाम उनके नाम पर रखने का निर्णय लिया गया। नंबर टू पर आ जाइए। भारत जो है विश्व में सबसे बड़ा सैनिक खर्च करने वाला देश बन गया है, लेकिन कौन से नंबर पर है ये सबसे अधिक सैनिक खर्च करने के मामले में? दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, तीसरे पर आ गया है। तो अप्रैल 2021 को जारी सिप्री की रिपोर्ट के अनुसार, यानी Stockholm International Peace Research Institute क्या कहता है कि सैन्य खर्च डेटाबेस की रिपोर्ट उसकी नए आंकड़ों के अनुसार भारत जो है वर्ष 2020 में दुनिया के सबसे बड़े सैन्य खर्च करने वाले देशों के रूप में तीसरे स्थान पर है। नंबर थ्री पर आ जाइए। पी एस जोरोस्टर गश्ती पोत को भारत ने निम्नलिखित में से किस देश को उपहार में दिया? किसको दिया? सेशेल्स को दिया है। तो भारत ने सेशेल्स को पी एस जोरोस्टर गश्ती पोत उपहार में दिया। इसका उपयोग जो है बहुउद्देशीय कार्यों में होता है, जैसे कि गश्त लगाना, तस्करी विरोधी और अवैध शिकार विरोधी अभियानों और खोज बचाव के लिए किया जाएगा। डिफेंस एक्सपो 2022 की मेजबानी कौन करेगा? डिफेंस एक्सपो 2022 की मेजबानी करेगा गुजरात। तो गुजरात जो है 10 से 13 मार्च 2022 तक गांधीनगर में बारहवें डिफेंस एक्सपो 2022 की मेजबानी करेगा और ये प्रत्येक दो वर्ष में आयोजित किया जाता है। ये भी याद रखिए, बारहवां डिफेंस एक्सपो होगा। नंबर फाइव पर आ जाइए। दो स्टेटमेंट के साथ बताइए कौन सा करेक्ट है। विश्व का पहला अनुवांशिक रूप से संशोधित रबर प्लांट 21 जून 2021 को असम के गुवाहाटी के बाहरी इलाके में लगाया गया। और देखिए, जीएम रबर मतलब जेनेटिकली मॉडिफाइड रबर प्लांट को पुथुपल्ली कोट्टम में भारतीय रबड़ अनुसंधान संस्थान में जैव प्रौद्योगिकी प्रयोगशाला में विकसित किया गया था।
करेक्ट है, विकसित यहाँ किया गया और इसको लगाया कहाँ गया है? असम के गुवाहाटी में। तो करेक्ट हो गए दोनों के दोनों स्टेटमेंट, सी है इसका आंसर। नंबर सिक्स पर आ जाइए। भारत सरकार ने कृषि और संबद्ध क्षेत्रों के क्षेत्र में सहयोग के लिए फिजी सरकार के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है। आपको बताना है कि फिजी की कैपिटल क्या है। ये विदेशों, देशों की राजधानी आज तक स्टेट PCS में पूछ ली जाती हैं, ठीक है, मैच वैच करने के लिए। UPPSC में तो नहीं पूछी जाती है। फिजी की राजधानी है सुबा। तो फिजी की राजधानी क्या है? सुबा। नंबर सेवन पर आ जाइए। टोक्यो ओलंपिक 2020 के लिए विशिष्ट आदर्श वाक्य निम्नलिखित में से क्या था? टोक्यो ओलंपिक का भी पता होना चाहिए आपको और पैरा टोक्यो का भी पता होना चाहिए। तो टोक्यो ओलंपिक का था united by emission, option number B. तो टोक्यो ओलंपिक 2020 के लिए विशिष्ट आदर्श वाक्य क्या था? यूनाइटेड बाय एमिशन था। और टोक्यो पैरा ओलंपिक 2020 के लिए आदर्श वाक्य क्या था? United by motion. Number eight पर आ जाइए। हाल ही में रायसीना डायलॉग के कौन से संस्करण का आयोजन किया गया? पांचवा, नवा, छठा या आठवां? छठे संस्करण का। तो देखिए, भारतीय प्रधानमंत्री ने 13 अप्रैल 2021 को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से रायसीना डायलॉग 2021 का उद्घाटन किया और रायसीना डायलॉग 2021 वार्षिक संवाद का छठा संस्करण है ये। एक पुस्तक है नेहरू तिब्बत चीन के लेखक निम्नलिखित में से कौन है? किसने लिखी है नेहरू तिब्बत चीन? अवतार सिंह भसीन ने, ऑप्शन नंबर बी। तो नेहरू तिब्बत चीन पुस्तक के लेखक का नाम है अवतार सिंह भसीन। दसवां प्रश्न है, विश्व के दूसरे नंबर की किस टेनिस खिलाड़ी ने फ्रेंच ओपन 2021 से अपना नाम वापस ले लिया था? किसने लिया था? नाओमी ओसाका ने लिया था, ठीक है, कोविड पॉजिटिव हो गई थी ये। नंबर इलेवन पर आ जाइए। भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार ने हाल ही में किस भारतीय तटरक्षक जहाज को संचालित किया जो 105 मीटर अपतटीय गश्ती जहाज़ों की श्रृंखला में तीसरा है? वज्र, सजग, सुजीत या जगुआर? राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं अजीत डोभाल, सजग है, ठीक है, सजग। तो भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार ने भारतीय तटरक्षक जहाज सजग को संचालित किया जो 105 मीटर अपतटीय गश्ती जहाज़ों की श्रृंखला में तीसरा है। बारहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार ने अंकुर नाम की एक योजना शुरू की है?
अंकुर नाम की एक योजना शुरू की है मध्य प्रदेश की सरकार ने। तो हाल ही में मध्य प्रदेश में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की सरकार ने अंकुर नाम की एक योजना शुरू की है, जिसके तहत नागरिकों को मानसून के दौरान पेड़ लगाने के लिए सम्मानित किया जाएगा और इस पहल में भाग लेने वाले नागरिकों को कार्यक्रम में जन भागीदारी सुनिश्चित करने के लिए मिलेगा उनको प्राणवायु पुरस्कार। नंबर थर्टीन पर आ जाइए। खेल मंत्रालय ने सात राज्यों में 143 खेलो इंडिया केंद्र खोलने का निर्णय लिया है। इन सात राज्यों में निम्नलिखित में से कौन सा राज्य विकल्प में शामिल नहीं है? देखिए, उत्तर प्रदेश नहीं है इसमें, मध्य प्रदेश है, मिजोरम है, मणिपुर है, लेकिन यूपी नहीं है। नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। भारत ने किस देश के साथ होमलैंड सिक्योरिटी डायलॉग को पुनः शुरू करने का फैसला किया? होमलैंड सिक्योरिटी डायलॉग को फिर से शुरू करने का फैसला भारत और अमेरिका के बीच। तो भारत ने होमलैंड सिक्योरिटी डायलॉग अमेरिका के साथ पुनः शुरू करने का फैसला किया है। नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए। किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में महाशिवरात्रि पर्व को स्थानीय रूप से हैरात के रूप में जाना जाता है? हैरात, जम्मू कश्मीर। तो जम्मू कश्मीर में महाशिवरात्रि पर्व को स्थानीय रूप से कहा जाता है हैरात, एक उर्दू वर्ड है वो। नंबर सिक्सटीन पर आ जाइए। अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस 2021 के अवसर पर भारत में कितने टाइगर रिजर्व को global conservation assured tiger standards की मान्यता प्राप्त हुई है? इसका उत्तर है फोर्टीन, चौदह को। तो अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस 2021 के अवसर पर 14 टाइगर रिजर्व को भारत के global conservation assured tiger standards की मान्यता प्राप्त हुई है। आपको याद हो कि इंटरनेशनल टाइगर डे या अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस कब मनाया जाता है? उनतीस जुलाई को मनाया जाता है और उनतीस जुलाई 2021 को मनाए गए अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस के अवसर पर भारत के चौदह टाइगर रिजर्व को यह मान्यता मिली है। और कौन-कौन से हैं वो? तीन तो तमिलनाडु के ही हैं, हाँ दो तो तमिलनाडु के ही हैं, मधुमलई और अन्ना टाइगर रिजर्व तीन असम के हैं, मानस, कांजीरंगा और औरंग, एक कर्नाटक का बांदीपुर कर्नाटक, एक केरल का परम्बिकुलम टाइगर रिजर्व, पश्चिम बंगाल का एक है सुंदरबन, और इम्पोर्टेंट है यहाँ यूपी का भी दुधवा टाइगर रिजर्व, बिहार का वाल्मीकि टाइगर रिजर्व, महाराष्ट्र का पेंच टाइगर रिजर्व और मध्य प्रदेश के हैं तीन, कान्हा टाइगर रिजर्व, सतपुड़ा और पन्ना। नंबर सेवनटीन, इनमें से किस शासक के नाम पर हिसार हवाई अड्डे का नाम बदला जा रहा है? देखिए, अटल बिहारी वाजपेयी जी शासक तो थे नहीं कोई, तो इनको तो वैसे ही सरदार उधम सिंह क्रांतिकारी, इन्हीं में से एक आंसर होगा महाराजा अग्रसेन। तो हिसार हवाई अड्डे का नाम जो है महाराजा अग्रसेन के नाम पर रखा जा रहा है।
नंबर एटीन पर आ जाइए। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने हाल ही में किस पड़ोसी देश में भीम यूपीआई सेवा की शुरुआत की है? मालदीव, नेपाल, श्रीलंका, भूटान में की है। तो वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने हाल ही में भूटान में भीम यूपीआई सेवा की शुरुआत की है। कई बार ये प्रश्न की प्रैक्टिस कराई है। नंबर नाइनटीन पर आ जाइए। निर्यात को बढ़ावा देने के लिए किस राज्य द्वारा मिशन निर्यातक बनो अभियान शुरू किया गया? यह है राजस्थान की सरकार। तो निर्यात को बढ़ावा देने के लिए राजस्थान द्वारा मिशन निर्यातक बनो अभियान की शुरुआत की गई। नंबर ट्वेंटी है, निम्नलिखित में से किस देश की सीमा लाल सागर के साथ नहीं लगती है? सब पता होना चाहिए आपको कि काला सागर से सीमा बनाने वाले देश कौन कौन से हैं, लाल सागर से कौन से, मेडिटेरियन, ठीक है, मेडिटेरियन मतलब भूमध्य सागर से कौन कौन से, एरल सागर से कौन कौन से, विक्टोरिया लेक से कौन कौन लगा है, ये पूछ लिया जाता है। तो सऊदी अरब बनाता है, मिस्र बनाता है, जॉर्डन, ओमान नहीं बनाता। तो यह है रेड सी, लाल सागर, यमन बनाता है, इरिट्रिया बनाता है, सूडान, इजिप्ट, इजराइल, जॉर्डन और सऊदी अरेबिया। तो ट्वेंटी प्रश्न थे ये, इनकी प्रैक्टिस एक बार कर लीजिएगा। धन्यवाद।